दो दिन से लगातार बारिश से गेहूं की फसल हुई बर्बाद, किसानों ने रखी मुआवजे की मांग। बीते दो दिन हुई बेमौसम वर्षा, ओला वृष्टि से बाहरी दिल्ली देहात के अलग अलग गांव के किसानों की मुश्किलें और बढ़ा दी है। खेतों में गेहूं की पकी हुई फसल व सब्जियां की फसल बर्बाद होने लगी है, जिससे किसानों का काफी नुकसान हुआ है। किसानों का कहना है कि पिछले चार पाँच दिनों से बिगड़े मौसम के मिजाज की वजह से सोमवार सुबह तेज बारिश हुई थी। बारिश के दौरान हवा चलने से गेहूं की फसल खेतों में बिछ गई। सोमवार से मंगलवार सुबह तक बारिश होती रही, इससे खेतों में पानी और ज्यादा भर गया। जमीनी सतह से निचले खेतों में बारिश के पानी के निकास की व्यवस्था नहीं होने के कारण उन खेतों में गेहूं के सड़ने की आशंका बढ़ गई है। ऐसे में जमीन पर गिरी गेहूं की फसल को फिलहाल राहत नजर नहीं आ रही है। वहीं गिरे गेहूं की फसल को अब चूहे कुतरेंगे की भी आशंका बढ़ गई है। वहीं स्थानीय जिला दण्डाधिकारी को पत्र लिखकर किसानों ने मुआवजा राशि देने के साथ ही फसल क्षतिपूर्ति के लिए सर्वे कराने की मांग की है। बीते दिनों बेमौसम वर्षा, ओला वृष्टि से बख्तावरपुर, कुश्क, Hiranki, मुखमेलपुर, जींदपुर, अलीपुर, नरेला, बवाना, लामपुर, खामपुर अन्य गांव के किसानों का काफी नुकसान हुआ है। बेमौसम बारिश से हम पर दोहरी मार पड़ी है। एक तरफ उनकी गेहूं की फसल खराब हो गई है तो दूसरी तरफ सब्जियों की फसल को भी नुकसान हुआ है। खेतों में गेहूं की खड़ी फसल गिरने से पैदावार पर असर पड़ेगा। गिरी हुई फसल में गेहूं का दाना हल्का होगा, जिससे मंडी में उन्हें अच्छा भाव नहीं मिलेगा। वहीं कटाई के वक्त भी दाना नीचे गिर जाएगा। दस एकड़ जमीन में गेहूं की फसल उगा रखी है। गेहूं पानी में तैर रहे हैं। गेहूं की फसल में 80 प्रतिशत नुकसान हुआ है। इस फसल पर ही उनका पूरा परिवार आधारित था। इस फसल के भरोसे किसी को बच्चों की शादी करानी थी तो किसी को मकान बनाना था, लेकिन अब उनकी सारी उम्मीदें पानी में बह गई है। दो बीघा में गेहूं की फसल लगा रखी है। बारिश से खेतों में पानी भर गया है। गौरतलब है कि बेमौसम बारिश और तूफानी हवाओं से गेहूं की फसल में 50 प्रतिशत नुकसान हुआ है। अब किसानों ने मुआवजे की भी मांग की है ताकि उनके नुकसान की भरपाई हो सके। तेजराम बख्तावरपुर गांव बत्तीस एकड़ में गेहूं की फसल लगा रखी है। बेमौसम बारिश से हमारी गेहूं की फसल को 60 प्रतिशत नुकसान पहुंचा है। यदि सरकार हम किसानों को बचाना चाहती है तो खराब हुई फसलों का उचित मुआवजा दे।
में कोई भी अभी कामयाबी नहीं है। खड़ा हम ज़रूर कर रहे हैं पर लेकिन बचने की दस परसेंट उम्मीद है।
हम्म। हम्म, हम्म।
और हमारे बच्चे के लिए दस परसेंट बच जाए, पर लेकिन वो हमें लगता नहीं, क्योंकि पानी अभी सूखा नहीं है, पानी बालों में भिगा हुआ है, ये दाने सब गलेंगे, ये जब नहीं होगी इसकी।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। तो ऐसे में सरकार से क्या उम्मीद करते हैं सर आप?
सरकार से यही हाथ जोड़ के विनती है हमारी सुनवाई की जाए और हमारी फसल का मुआवजा दिया जाए, नहीं तो हमारे बच्चे तो रेत में रुल गए।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल।
हमारी सरकार सुनवाई करे और इसका हमें उचित मुआवजा दिया जाए।
हम्म। मुआवजा।
हम फसल के ऊपर निर्भर है सर, हमारी कोई नौ नौकरी है, मेरी उम्र सत्तर साल है, मेरे बच्चे हैं, कोई बच्चा नौकरी पे नहीं है, हम खेती पे ही निर्भर है।
हम्म, हम्म, हम्म। तो हम्म हम्म।
ये काफ़ी एकड़ का नुकसान है। तो अब ये है थोड़ा थोड़ा सब अपना ये कोशिश करेगी जो बच जाए उसको बचा के अपना खाने का तो काम चलेगा।
तो क्या हम्म। तो क्या लगता है ऐसे कुछ बचेगा इसके अंदर?
बस ये देखो थोड़ा बहुत अगर अब भी कसर रहेगी तो मुश्किल ही है वैसे तो क्योंकि अब इसको हम बांध रहे हैं ना अब ये नीचे से जड़ उखड़ेंगी ये सूख जाएगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
लेकिन ये जैसा सूखा अब जैसा भी मिल जाएगा हमें अपने खाने के लायक हो जाएगा हमारा।
क्या दाना पक चुका है इसके अंदर?
नहीं अभी तो कच्चा है।
अभी कच्चा तो इससे क्या क्या इससे राहत मिलेगी?
बस रात यही है कि हमें खाने के लिए नहीं दौड़ना पड़ना है किसी के पास अपना घर का हो जाएगा नहीं तो हमारे पास तो सारी पूंजी लगा रखी है हमने तो इसमें।
हम्म हम्म।
खाने के लिए तो कुछ बचा नहीं है।
हम्म।
अब इसको ही बचाएंगे हम तो जो भी है हमारे पास पैसे तो है नहीं जो उसका लगा के और खरीद लेंगे।
हम्म हम्म।
अगली फसल के लिए भी नहीं है ये तो मुश्किल ही बचाएंगे हम।
हम्म।
तो यही है कि अपने ये खाना ही बच जाए हमारा वो भी बहुत बड़ी बात है।
सर, कई
वैसे तो यही उम्मीद थी कि मैं कुछ मुआवजा करें हमारा लेकिन सरकार का कोई कर्मचारी आ ही नहीं रहा अब तक तो आया नहीं।
हम्म हम्म।
तो तीन सौ एकड़ के करीब है हमारी ये tehdi dolatpura में ज़्यादा नुकसान है इस साइड में।
हम्म हम्म।
गिर करके और हम लोग सोचते थे सरकार कुछ मदद कर देंगी।
हम्म। हम्म।
बहुत अच्छी बात है, गरीब आदमी मर रहे हैं यहाँ हम सब।
हम्म
अनाज पानी भी मर रहे जब फ़सलें मर गया तो अनाज पानी कहाँ से खाएँगे?
हाँ हाँ।
कहाँ से यहाँ आएगा?
हम्म।
सब बच्चे वाला सब वैसे भूखे रहते हैं।
हम्म।
कहाँ तक कर्जा ले ले खाएँगे यहाँ? हम सोच रहे थे सरकार तरफ़ से कुछ मदद मिल जाएगी तो अच्छी बात है जी।
हम्म। हम्म। तो क्या उम्मीद काफ़ी थी जब फसल अच्छी उगी थी तो?
बहुत बढ़िया फ़सल थी।
हाँ।
जो मान रहे थे जी एक बार एक खेत में दस दस हज़ार पंद्रह हज़ार के बिक जाता।
हाँ।
बच्चे वाले भी या कर्जा वाले को भी दे देते।
हम्म।
कुछ बच जाता तो बच्चे वाला सालों भर खाता जंगल में।
हाँ हाँ।
अब तो कुछ बचत नहीं है।
हम्म
अब तो खाने के लिए तरस रहे यहाँ, दूध पानी का भी तरस रहे, चाय पानी का भी नहीं कुछ मदद हो रहा है यहाँ।
हम्म हम्म।
कहाँ से मदद करेंगे जंगल में, कौन लिख के देगा?
क्या अ, पैसा लोगों से लेकर ब्याज पर ले
कर्ज लेके ले ले थे पाँच रुपये ब्याज पर दे रहा है जी।
हम्म कर्ज लेकर आपने ये किया था।
कर्ज लेके लगा रखा था।
हम्म, तो क्या अब उम्मीद है सब मिट्टी में मिल गई?
सारे मट्टी में मिल गए, सारे फ़सल एकदम मिट्टी में मिल रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
कहाँ से क्या करें?